राधे राधे, Sadhana Kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम आलू और पालक के मंगोड़ा बनाएंगे। आलू पालक के मंगोड़ा बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, तो आप एक बार बनाओगे तो बार बार बना के खाओगे। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए बनाना शुरू करते हैं। मैंने थोड़ा सा पालक लिया है और 2 आलू काटे हैं, इनको अच्छे से धो लिया है और इसमें हम डाल देंगे पालक में, और हरी मिर्ची डाल देंगे इसमें, और जो हमारे बाकी के मसाले हैं वो डाल देंगे। मिर्ची पाउडर डाल देंगे, धनिया डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसमें 3 से 4 चम्मच बेसन डाल देंगे और हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है और हम इसको ऐसे ही सारे को मिक्स कर देंगे, क्योंकि इसमें पहले से ही पालक में पानी है, इसीलिए हमने पानी नहीं डाला है इसमें। अभी तो सूखा सूखा लग रहा है, लेकिन देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है और अच्छे से ये मिक्स हो गया है। तो हम क्या करेंगे, हमारा तेल गरम है तो हम क्या करेंगे, इसमें से थोड़ा थोड़ा लेके नहीं और इसके मंगोड़े बनाना शुरू करते हैं। और गैस को मैंने मीडियम ही रखा है और हमको ऐसा डालना है, एक साथ नहीं डालना है, जितने कढ़ाई में हमारे में आसानी से आएंगे उतना ही हमको डालना है। आलू पालक के मगोड़े बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, आप चाय के साथ खाएं, क्या बात है, आनंद ही आ जाए। और सभी को पसंद होते हैं, बच्चों को तो ज़्यादा ही पसंद होते हैं। तो कई बार क्या होता है कि जैसे बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो हम ऐसे ही बना के देंगे पालक के मगोड़े, तो बच्चे खुशी खुशी आराम से खा लेंगे। और पालक में तो आयरन होता है और बहुत सारे गुण होते हैं इसमें। तो देखिए मेरे मगोड़े बनके तैयार हैं, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगा है, 10 मिनट में मेरे मगोड़े बनके तैयार हो गए हैं। मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ। तो हमको सारे मगोड़े पौनी टेढ़ा करके निकाल लेने हैं, जिससे क्या है कि जो भी इसमें ऑयल हो वो वापस कढ़ाई में चला जाए। क्या बात है, हमारे पालक आलू के मगोड़े बनके तैयार हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें। तो चलिए इसी के साथ हमारी वीडियो समाप्त होती है। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। जय श्री राधे।